आर के नारायन, पूरा नाम, रासी पुरम, कृष्णा स्वामी, अईयर नारायन स्वामी, भारत के सबसे प्रसिद्ध, अंग्रेजी भाषा के उपन्यासकारों में से एक और भारतिय साहित्य में एक अग्रणी व्यक्ति थे, यहां उनके जीवन के बारे में कुछ प्रमुक तथ्य दिये गए हैं, प्रारंभिक जीवन, तथ्य नंबर एक, आर के नारायन का जन्म, 10 अक्टूबर 1906 को मदरास, अब चेन्नई, ब्रिटिश भारत में हुआ था, तथ्य नंबर दो, वह एक मध्यम वर्गिय तमिल ब्राह्मन परिवार से थे, उनके पिता, आर के, वें प्रिष्ठ भूमी, तथ्य नंबर तीन, नारायन ने अपनी सनातक की डिगरी मदरास के प्रेसिडेंसी कॉलिज से पूरी की, तथ्य नंबर चार, पत्रकारिता, करियर, प्रारंभ में, नारायन ने एक पत्रकार के रूप में, अपना करियर शुरू किया, और कई समाचार पत्रों के लिए काम किया, साहित्तिक कैरियर तथ्य नंबर 5 पहला उपन्यास, उनका पहला उपन्यास स्वामी एंड फ्रेंट्स 1935 में प्रकाशित हुआ था, इसने कालपनिक शहर मालगुडी पर आधारित उपन्यासों की एक श्रंखला की शुरुवात की, तथ्य नंबर 6 म नारायन की सबसे प्रसिद्ध कृतियां कालपनिक शहर मालगुडी पर आधारित उपन्यासों की श्रंखला है, इनमें The Bachelor of Arts 1937, The Dark Room 1938 और The English Teacher 1945 शामिल है, तथ्य नंबर 7 उपन्यासों के अलावा, नारायन ने कई लगू कताएं लिखी, जिन्होंने अपने ज्यानवर्धक और विनोधी आख्यानों के साथ साहित्तिक परिद्रिश्य में योगदान दिया, तथ्य नंबर 8 उनके कुछ कारियों को सफल फिल्मों में रूपांतरित किया गया, विशेश रूप से गाइड, जो उनके इसी नाम के उपन्यास पर आधारित थी, जिस पर 1965 में देव आनंद अभिनीत फिल्म बनाई गई थी, पुरसकार और मान्यताएं, तथ्य नंबर 9 आर के नारायन को उनके उपन्यास दिगाइड के लिए 1958 में साहित्य अकादमी पुरसकार से सम्मानित किया गया था, तथ्य नंबर 10 1964 में साहित्य में उनके योगदान के लिए उन्हें भारत के सर्वोच नागरिक सम्मानों में से एक पद्मभूशन प्राप्थ हुआ, व्यक्तिगत जीवन, तथ्य नंबर 11 आर के नारायन का विवाहर राजम से हुआ था, और दमपति की हेमा नाम की एक बेटी थी, बाद के वर्षों में तथ्य नंबर 12 अंतरराश्ट्रिय मान्यता उनके कारियों को अंतरराश्ट्रिय प्रशंसा मिली और वह वैश्विक साहित्यक मंच पर मान्यता प्राप्थ करने वाले पहले भारतिय लेखकों में से एक बन गए तथ्य नंबर 13 आर के नारायन का 94 वर्ष की आयू में 13 मई 2001 को चैननई भारत में निधन हो गया तथ्य नंबर 14 भारतिय साहित्य में योगदान आर के नारायन को भारतिय अंग्रेजी साहित्य में अग्रणी माना जाता है सरलता, बुद्धी और रोजमर्रा की जिन्दगी का गहन अवलोकन करने वाली उनकी रचनाओं ने पाठकों पर स्थाई प्रभाव डाला है और उन्हें व्यापक रूप से पढ़ा और सराहा जाता है तथ्य नंबर 15 नारायन द्वारा निर्मित, कालपनिक शहर मालगुडी, भारतिय साहित्य कितिहास और लोकप्रिय संस्कृति का एक अभिन अंग बन गया है उनकी कहानिया जिनमें अक्सर आम लोगों और उनके रोजमर्रा के संगर्षों को दिखाया जाता है सभी उम्र के पाठकों को पसंद आती है ऐसे ही अच्छे अच्छे जानकारी वाला वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कर दीजिएगा